कि बाबा पिए अरौ लगा है कि दूर गनानी कि भात करते हैं जिसे लोगों में दुँएज despi ना पैदा होती है तो हईया है और बढ़ाने की बात कर रहे हूँगे है अच्छा बनाने की बाथ कर रहे ह 모ंगे जब भारत पाकिस्तान बतवारा मुझे भगती लोगों से मैं तो I see that I only अपर यह कечатए घटा पार्टी डुनिया की सबसे बड़ी राजनेटिक पार्टी जो हैसे बड़ी सब्सक्राइब लंदन माता, चीन माता, जापान माता, अमरीका माता, रूस माता, कहीं सुना है? भारत माता की जय होती है, भारत माता की जय करने वाले लोग है, ये संतों का देश रहा है, सेंटा क्लास का नहीं रहा है, ये देश संतों का है, महत्माओं का है, साधूं का है, फकड़ों का है, पीर का है, महारिशियों का है, गुरूं का है, संतों की बात करिए, सीता, साबितरी, गारगी, अपाला, अनुसुया की बात करिए, इस देश में सन्नी लोनी की बात मत करिए, लेना एक नहीं, देना दो नहीं, जाना तुम्हें है नहीं, बात करनी नहीं, F.I.R. करा सकते हो त लालू यादव का नाम रोशन करने वाला भक्ती में तेजप्रताप यादव राजनीत में तेजश्वी आदव माहर है खिलारी है एक्सपार्ट है लेकिन भक्ती भाव में तेजश्वी आदव बहुत अच्छा बड़े संस्कार वाले वद पागेशवर बावा यानिकी धिरेंद कृष्ण सास्त्री बिहार आ रहे हैं और बिहार आने से पहले उन पे फायार हो गया है मुझपःपुर में उन पे फायार हुआ है सुरज कुमार नाम के वकील है जिन्होंने उन पे फायार कराया है फायार में आरोप ये लगाएगा है कि बावा जो है हिंदूों के जो भावना है उसको ठेस पहुचा है उन्होंने इसी पर चार्चा के लिए अभी मेरे साथ देश के मसहूर वकील है एपी सिंग है सर सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है बावा प्यारोप लगा है और बावा पर फायार हुआ है क्या कुछ कहना चाहते हैं नहीं फायार तो ऐसे नहीं होनी चाहिए थी गलत हुई है देख हमारा देश यो है न सनातन पद्दति सनातन धर्म संतों बावा फकीरों की धरती रही है संत कबीर, रविदास, गुरु गोविंद संग ऐसे सब संतों का रहा है हमारे यहां पूरा हमारे देश के राजकाज पहले वो भी संतों से चलते थे विश्वा मित्र पहुंचते थे राम के दरवार में सब उन्हें राय देते थे, गुरु वसिष्ट, मुनी जन, सब करते थे रावन के यहां भी संतों रहते थे और आज भी हमारे देश की सरकारों में संतों का बहत महत्तो है भगवा का बहत महत्तो है और सनातन धर्म, सनातन पद्दत इतनी अच्छी पूरी दुनिया के लिए है जो वसुधैव कुटुमकम का नारा देती है सरवे भवंत सुखिना, सरवे संतु निरामया का उपदेश देती है साथ में, जब हम सनातन धर्म पद्दत से कोई हवन, पूजन, वैदिक रीच से समाप्त करते हैं तो क्या नारा देते है बिश्यु का कल्यान हो अपना कल्यान नहीं, मैय जमान का कल्यान नहीं पंडित जी का कल्यान नहीं, कथा सुनने वालों का कल्यान नहीं पैसे देने वालों का कल्यान नहीं, टेंट लगाने वालों का कल्यान नहीं, मीडिया कवरिज करने वालों का कल्यान नहीं, भंडारा करने वालों का कल्यान नहीं, कपड़े वस्त्रा भूशन दान देने वालों का कल्यान नहीं, विश्यो का कल्यान हो का नारा देने वाला हमा सनातन पद्दति के धर्म के एक उपदेशक, कथा वाचक, एक संत हैं धीरंदर शास्त्री जी जो बागेश्वर धाम, बागेश्वर बाबा के नाम से प्रशिद्य है, मसूर हैं, तो सभी का अधिकार है, पूरे देश में जाने का, जो उन्हें जहां बुलाएगा, वो बहां भुला रहे हैं, फिर एक यार का मतलब, आपको अच्छा नहीं लग रहा, मस सुनिए, आपको बुरा लग रहा है, आप मज जाईए, आप उस रास्ते पर मज जाईए, जिस रास्ते पे बागेश्वर धाम, बाबा की कथा हो रही हो, क्यों जा रहे हैं अप मत जाईए, ले और भावनाओं को ठेज पहुंचाने की रात की जारे हैं इसस पर क्या करना क्या चाहते हैं। सबके अनदर आत्मा है और हम सफत लेटे भग्वान को हाजिर नाजिर मान कर सफत लेते हैं न भगवान जब शरीर में आत्मा नहीं रहती है तो इस शरीर 12, 24, 36 घंटे के अंदर शमसान घाट भेज दिया जाता है सुपुर्दे खाक कर दिया जाता है गंगा जल में प्रभावित कर दिया जाता है घर से बेट से हटा के नीचे ले आया जाता है समय भगवाद है हर राधा नशनिंग हं और और दिया अज देखा जाता है हमारी वह संस्कृत है हमारी वह परमपर्म आप में भगवाम है अगर भगवान। आप जीरो पर रिपोर्टिंग करते हैं अगर भगवान न होता आप में तो आपका चैनल उत्तरभारत में इतना अधिक देखा जाता आपके इतने प्रशंशक होते आपकी कवरेज की हुई चीजें आप ग्राउंड जीरो पर रिपोर्टिंग करते हैं अगर आप सुप्रीम कोड की करते हैं तो अपने कानों से सुनत कई किसी का इंट्रेवू लेते हैं सब कुछ उसके बारे में जानते हैं खागालते हैं लोगों की बार तो आपके अंदर भगवान है मेरे अंदर ही भगवान है लोग हमें भगवान कहते हैं जिनकी जिदगी बचा देता हूं शबनम सलीम की फासी बचाई वो भगवान मु इश्र अंश जीव अविनाशी इश्र का अंश है सब और जीव अविनाशी है जीव की आत्मा का कभी विनाश नहीं होता है कभी नाश नहीं होता है कभी खंडन नहीं होती है आत्मा अलोकिक है अमर है अजर है अविनाशी है और हर एक कंदर है जब तक आत्मा है जब तक गिर जाता है जीवन में बाबा पे जो अपक्षार हो सकते हैं यह नहीं कि आप राजनीत का ठंटा है जो आप राजनीत ही करने के लिए किसी जेल भेजने की बात करने लगें क्या मतलब होता है कि अधिकारू से सबके मू հादिकार हैं सबके लिए अपने जीवन जीने का धिकार है सबके fundamental rights सब करफ करते हैं सब अपने duties को करते हैं सब अपने अधिकानों का प्रियोग करते हैं सबको जीने का भीडिकार डेता है FIR doesn't mean you will be arrested है ठेट फार मितलब है तो आप अच्छा बनाने की बात कर रहे होती है जब भारत पाकिस्तान का बटवारा हुआ तो बना मुसल्म राष्ट बना पाकिस्तान बना ना हिंदू हिंदू के लिए बना हिंदू के लिए यहां है रखेगा नहीं पृटेर हिंदूराष्ट नहीं पृटेर ठाहे सब करते हैं करते हैं हम सारे संसार को अपना मानते हैं आज एक धर्थी एक जीब सब मधीजी ग20 कर रहे हैं पूर देश में पूरी दुनिया के लोग यहां पूर देश में पूरी मतलब यही भीडान कि लोग यहां आ रहे हैं सम्मान कर रहे हैं इज्जत की नजर से देख रहे हैं तो इसमें बागश्वरधाम का क्या नया काम है हिंदू राष्ट्र तो था है रहेगा अच्छा बावा पर एक आरोप लग रहा है कि बावा जो है बीजेपी का एजेंट है इसे क्या करा चाहते संत किसी का एजेंट नहीं होता है संत सनातन का एजेंट होता है संत भिंदुत्त का एजेंट होता है सनातन पद्दती का एजेंट होता है सनातन भक्ती रस का एजेंट होता है संत अंधेरे में रहने वालों को रास्ता देता है संत उन लोगों को ग्यान देता है जिनकी दो वगता है नोगों को रास्ता दिखाने का का काम मानवत्य जानी को एजंट का मतलब मतलब होता है एजंट बाइजंट वा भारतי׵ी जनता पाटी दुलल की विज्टय बडी राधनितिक सब से पड़ी लोकतंत रहें, हम दुनिया के सबसचेदिक जना संक्राव में हैं, भारती जनता पार्टी के कितने गवार्नर है महांभीम, पताह आपको देश, राष्ट्रपाथी, लोकसभाद सदस, राजसभाद सदस, कितने मानिये मुख मंत्री, कितने माननी है केंद्री मंत्री कितने माननी विधायक कितने लोग है पूरे देश में सब कुछ बड़ा है इतना कड़ा काम उन्हें एजेंट संत को और संत को एजेंट बनने की जरूरत क्या है और संत को एजेंट बनाने की जरूरत क्या है संत तो सनातन पर्दत क्या है हाँ उस बागेश और धाम का वो हर व्यक्ति एजेंट है जो उनकी जैकारा करता है जो उनसे प्यार करता है जो उनके लिए सम्मान करता है जो उनके लिए दुलार करता है जो उनका हित चाहता है सनातन पर्दत में यही कहा गया है सनातन सब के लि कि लिए बिल्कुल कभी काम नहीं करता सानातन कभी पूरे देश कुहाटी से चोपाटी करना कुमारी से कश्मीर अटक से कटक नहीं पूरी दुनिया में सानातन पद्दत है भारत में मंदर नहीं है पूरी दुनिया में मंदर है ब्रिटेन के राष्टपती सानातन पद्दत स पूजा करते हैं दिवाली मनाते हैं एमेरीका में दिवाली की छुट्टी होती है सब अमेरीका में क्रिश्जियन देस शाही देज दिवाली की छुट्टी होती है बंगरे का देश रहा है, सेंटा क्लास का नहीं रहा है, यह देश संतों का है, महत्माओं का है, साधूं का है, फकड़ों का है, पीर का है, महारिश्यों का है, गुरूं का है, सेंटा क्लास का देश नहीं रहा है, यह ब्यों लोग कहते हैं, जो संता क्लास की बात करते हैं, संतों की बा करिए इस देश में सनी लोनी की बात करिए इस देश में संतों की भूमिका है संत इस देश की हैं दुनिया में आपने कहीं आपने सुना है लंडन माता चीन माता जापान माता अमरीका माता रूस माता कहीं सुना है भारत माता की जय होती है भारत माता की जय करने वाले लोग है कुछ लोग भारत माता की जय नहीं करते हैं उनका अपना सोच है संभिधान की सपत्तों खाते हैं पैसों का उपिहोग तो इस देश के गरीब दलिश, शोशित, पीजित, मजदूर, मजलूम लोगों का करते हैं लेकिन भारत माता की जय नहीं करते हैं से लोग भी देश में लेकिन यह देश संतों का ऐई संतों की प्रश्वुह में आप देखते हैं बैदानात जोतरलिंग कितने च्रुवुलिंग जो Juli linen बारा बारा जोतरलिंग कहां कहां कौ एक यड़िए लाइन से लगे हुए है केदारनात बैदनाध्धाम, उज्जैन, महाकालेश्र, तामिलाडू में, महाराष्ट्रा में, कहां कहां क्या-क्या hè, मंदिर हो, आपने देखे साओध कि कितने विशाल मंदिर, कोई सुच नहीं सकता, कलपना नहीं कर सकता, इतना पिकट इस्थिती है और लोग की मानता है पूरी होती है अगर बंद दरवाजों में रास्ता है और लोग कहते हैं अगर आस्ता है अगर विश्वास और आस्ता है तो बंद दरवाजों में भी रास्ता है बहां से भी सुनते हैं कई बार मुझे मंदिरों में जाने का अफसर मिला मंदिर के महंत पुजारी ने कह दिया सही साथ टाइम बंद हो गया कुछ लोगों ने पहचा लिया रहे आप तो एपी सिंग जी नहीं नहीं खोलो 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 दर्शन कराओ कई बार ऐसा हुआ कई जगें दर्शन कराओ कई जगए नहीं छाबी लेके चले गए मने का रहने दो चाबी मंगाने को कोई ज़रुवत नहीं चाबी मंगाने की अगर एपी सिंग के अंदर आस्ता है भावना है भाव है तो यहीं पर सठांग दंडबत कर के भगवाम दर्शन भी देंगे और सामने भी आएंगे आस्था और भक्ती का मावला है यह शद्धा का मावला है यह शद्धा और भक्ती से चलता है इसमें कोई ज्ञान विज्ञान की जरुवत नहीं गुणा भाग करने की जरुवत नहीं राजनिति की रोटियां सेकने की जरुवत नह क्या अग्यृत है गलो मानिक शक्ता शक्त उ क Cashार मju यहलाहि किर आप मंदिर में जाते हैं歌 जलाते हैं रोष्ण है मस्चिद में जाते हैं तो चिरागा करते हैं ठीक है और गिर्द्यागर में जाते हैं वहां कैंडल जलाते हैं मुंबत्ती जलाते हैं और गुर्दारे में जाते हैं वहां भी दीपक चलता है प्रकाश होता है प्रकाश परम मनाय जाता है तो समझे हैं प्रकाश है रोशनी है प्रकाश है रोश्णी मतलब अंधेरा मिटाएगा, अंधेरा खत्म करेगा, अंध विश्वास खत्म करेगा, जूट को नश्ट करेगा, पाप को नश्ट करेगा, मानसिक बिकृत को खत्म करेगा, मन के अंदर एक अच्छी प्रवर्ती होती है, एक बुरी प्रवर्ती होती है जैसे good cholesterol, bad cholesterol, दोनों तरहें खोते हैं, good cholesterol सरी को ताकत देता है, bad cholesterol हर्दे को गलत देता है, रास्ता देता है, गलत तरहें ले जाता है, अरे बिहार में जा रहे हैं, स्वागत करो किसी का, अथिति देवो भावा, अथिति देवो भावा की हमारी संसकार रहे हैं, बिहार, नाल कोने सा बिहार सुन्दर बिहार कहना चाहिए उन्हें स्वागत करना चाहिए पधारों महारे देश बिहार में आपका स्वागत है पलक पावडे बिचा कि बाबा का स्वागत करना चाहिए आप फाईयार देखी स्वागत करा रहे हैं बैमनस से फैला रहे हैं समाच में दरार पड़ेगी, कुछ लोग उन पर कराएंगे, कुछ उन के खिलाफ करेंगे, फिर क्या होगा, फिर तो F.I.R. को पुलन्दा हो जाएगा, इसका मतलब आप बाबा को रास्ते से भढ़ाना चाहते, देरा सच्छा सोधा ने कितने मानवता भलाई के कार किये संत रामपालदाशी महराज ने कितनी दहेज मुक्त शादियां कराई कितने लोगों को नशे से हटा दिया कितने परिवारों को बसा दिया कितने लोगों में जाती पर्था को हटा कर दहेज रहेज शादियां करकर तीन मिनट में शादिया ना घोडा ना बारात ना ब को खत्म करना नारान साकारारी है सत्य के साथ के द्वारा मानव मंगल मिलन सत्भावना समागम के द्वारा पूरी दुनिया को संदेश देते हैं मानवता भाई चारा भला कोई दानपात्र नहीं है नारान साकारारी के हां कोई भोले बाबा कहता है कोई मानव मंगल मिलन सत्भ नवता भाईचारा भलाई इसके लिए सभी संतों को संघर्ष करना पड़ रहा है हमारे देश में और यह होना चाहिए बावा को घेनने के लिए DSS बना है तेज परताप यादों ने इनको बनाया है क्या लगता है बावा को घेनने का जो पलान बना है बिहार में घेर होगी रावड़ी आदा रावड़ी देवी जी पर कुछ गलतियां भी हो गई होगी मुख्यमंत्री रहते सत्ता रहते हो जाती है कई बार रूक चूक हो जाती हूं लेकिन उनके जो पुत्र हैं क्या नाम बताया आपने उनका तेज परताफ सिंगा रे बड़ा भक्ति पू रूप मुझे भक्ति लोगों से मैं तो सिधर मनें का तुम तो चलते बड़ते मंदिर हो संत अब ने बलकुल और वह उसके खिलाफ को नशनके फेला ने घलत समझा दिया और उनके सिपह सलाकार होते मंत्री होते हैं तो इधर इद्गीड चत्री बट्टी जो रहते ने पा राजनीत में तेजस्वी आदब माहर है, खिलारी है, एक्सपार्ट है, लेकिन भक्ती भाव में तेज़ परताप आदब बहुत अच्छा, बड़े संसकार वाले बत, राबडी देवी ने कोई कुशंसकार वाले बच्चे नहीं जनमे है, कि आप कहें संसकार हैं, कुशंसकार हैं, बहुत अच्छे, बहुत तपस्या का बरिधान है, ऐसा नहीं है, बहुत अच्छे विक्ति, देखिए बावा आने वाले हैं, बावा को लेकर सियासी जारी है, बिहार में लोग तरह-तरह के बाते कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, और घेरने की बात जो कर रहे हैं, उस